दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है आपने, और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा देना है, तभी आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिला करेगी जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज का जो चैनल है आपको सब्सक्राइब करने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ आज की वीडियो में। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना है, और आज की जो ऐप है उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, वहाँ से जाके आपको उसे इंस्टॉल कर लेना है। ओके दोस्तों, और इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, हर बार की तरह वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को वीडियो पे comment ज़रूर कीजिएगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आज की वीडियो में जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी अमेजिंग है। क्यों अमेजिंग है मैं आपको बताऊंगा, आपको इसके लिए वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो सबसे पहले आज की ऐप को हम खोल लेंगे दोस्तों। जैसे ही आज की ऐप को आप खोलेंगे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, बिना उसके भी काम चल जाएगा। ऑप्शन देख सकते हैं आप यहाँ पे टेम्पलेट, लाइब्रेरी और योर इमेज का दे रखा है। ओके दोस्तों, टेम्पलेट पे जाएंगे तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट मिल जाती है, कुछ प्रो यानी कि परचेज़ करने वाली है, कुछ फ्री वाली भी दिख जाती हैं। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इन्हें देख सकते हैं। ओके दोस्तों, आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छी लगेंगी और इन इमेजेस को आप यूज़ कर सकते हैं अपने पर्सनल काम के लिए, और इस पर टेक्स्ट अपने अकॉर्डिंगली जो इम्प्रेसिव लगते हैं उन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं टेक्स्ट, और डिफरेंट डिफरेंट स्टाइलिश फॉन्ट में इस तरीके से इन्हें यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आपने इंस्टाग्राम पे भी देखा होगा, बहुत सारे लोग ये सारे कंटेंट को यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इन पे इमेजेस वगैरह को इस तरीके से लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं, तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। कलरिंग वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज कर सकते हैं, शेडो वगैरह देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं इस तरीके से, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। ओके दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छे इफ़ेक्ट्स हैं यहाँ पे, और इन इमेज को आप बहुत ईजी तरीके से शेयर कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, जहाँ पे भी आप इसे शेयर करना चाहें। अलाइन देना चाहते हैं अलाइन दे सकते हैं, सेंटर लेफ्ट स्टाइल वगैरह देना चाहते हैं, ओपेसिटी वगैरह देना चाहते हैं दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि अपने किसी कस्टम इमेज पे चेंज करना चाहते हैं, कस्टम इमेज यानी कि आपके होम या फिर गैलरी पे जो इमेज पड़ी हुई है उस पर चेंज करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं।
ओके दोस्तों, यहाँ पे योर इमेज पे जाएंगे और वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, अपनी लाइब्रेरी में जाएंगे वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को ज़रूर यूज़ करना है आपने, बहुत अच्छी लगेगी आपको ये एप्लीकेशन। मैं लिंक आपको प्रोवाइड कराऊंगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, यूज़ ज़रूर करना है आपने। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आप फ़ोटो वगैरह खींच सकते हैं, जो भी आप करना चाहे कर सकते हैं, उस पर अच्छे तरीके से टेक्स्ट लिख सकते हैं। ओके दोस्तों, तो बहुत अच्छी लगेगी आपको ये एप्लीकेशन, यूज़ ज़रूर कीजिएगा। अगर आप प्रो वर्जन यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं। तो इनकेस अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोस में नई नई ऐप्स के साथ। ओके दोस्तों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।